हेलो दोस्तों, welcome back to another video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों कल मैंने आप लोगों के लिए Pulsar 125 न्यू कलर का डिटेल रिव्यू लेकर आया था, जिसमें आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा जो है प्यार एंड सपोर्ट दिया, उसके लिए थैंक यू सो मच. और जहां तक मुझे पता दोस्तों, ये वीडियो मैंने इस बाइक की सबसे पहले डाली थी पूरे यूट्यूब में। एक ब्लू कलर है, उसका रिव्यू भाई मिंटू भाई ने डाला है। हालांकि भाई मेरे शोरूम में ब्लू भी आ गई, अगर आप चाहेंगे बोलेंगे कि ब्लू का भी रिव्यू लेकर आओ तो वही आप लोगों के लिए मैं कर दूंगा। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं इस बाइक के प्रॉपर टॉप फाइव रीज़न के बारे में कि भाई ऐसे कौन कौन से रीज़न निकल के आते हैं टॉप फाइव, जिस रीज़न से हमें ये बाइक खरीदनी चाहिए। मतलब भाई ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्लस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखना दोस्तों, डिटेल में आपको मैं सारी चीज़ें बताऊंगा। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके और आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस भाई बाइक के डिटेल प्राइस के बारे में। दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा ये जो बाइक है दोस्तों, ये एक्स शोरूम प्राइस आती है लगभग वन लाख, सॉरी वन लाख नहीं, एटी सिक्स थाउजेंड से, मतलब पचासी से छियासी हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलेगी। बात करें दोस्तों इस बाइक के On Road Price के बारे में, तो पहले आपको मैं क्लियर कर दूं, हर एक स्टेट एंड सिटी में On Road Price में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, क्योंकि हर एक स्टेट के आरटीओ और इंश्योरेंस चार्जेस में फ़र्क होता है। दोस्तों ये बाइक हमारे यहाँ रायपुर छत्तीसगढ़ में On Road Price आ रही है लगभग, हमारे आपको बता रहा हूँ On Road Price आ रही है लगभग one lakh two to one lakh three thousand rupees के आसपास की On Road Price आती है। अब आप लोगों के सिटी एंड स्टेट में दोस्तों इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों इसके डिटेल रिव्यू में। दोस्तों इसका सबसे पहला रिव्यू नहीं यार, एडवांटेज में सबसे पहला दोस्तों इसे लेने का जो रीज़न निकल के आता है वो निकल के आता है इसकी पावर एंड परफॉर्मेंस। दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा इसका जो पावर एंड परफॉर्मेंस है ना भाई, वो आपको काफ़ी तगड़ी देखने को मिलती है। मतलब इतनी अच्छी पावर एंड परफॉर्मेंस है ना, क्या ही बोलूँ भाई, मतलब एक बहुत बेहतरीन बाइक जो ये निकल कर आती है दोस्तों। और भाई इसमें आपको बता दूँ, उसमें जो पावर मिलता है वो लगभग 11.8 का एंड 10.8 का टॉर्क है। तो अगर आप इसे किसी और 125 बाइक से कंपेयर करेंगे, जैसे साइन 125 या फिर एस पी 125 से कंपेयर करें, उसकी कंपेयर में दोस्तों इसमें आपको पावर ऑब्वियसली बात है बहुत ही ज़्यादा बेहतर देखने को मिलता है। ये एक सबसे पहला रीज़न है दोस्तों जिस रीज़न के साथ में जो आप इसे मतलब खरीद सकते हैं, पहला रीज़न। दोस्तों इसका जो दूसरा रीज़न निकल कर आता है इसे लेने का, वो निकल के आता है इसका लुक एंड डिज़ाइन। अब जाहिर सी बात है जब भी हम कोई बाइक ले रहे हैं, ठीक है, तो भाई उसका लुक एंड डिज़ाइन हम जरूर देखते हैं। आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा दोस्तों इसका जो लुक एंड डिज़ाइन है वो आपको बहुत ज़्यादा बेहतरीन और बहुत ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है। मतलब कंपनी ने दोस्तों इसका जो लुक एंड डिज़ाइन है इतना बेहतरीन दे के रखा है कि मतलब भाई हाँ लगेगा आपको कि भाई आप एक 125 सेगमेंट की बल्कि बाइक चला रहे हैं। ये भी एक बहुत बड़ा कारण है दोस्तों जिस कारण के साथ में आप इस बाइक के साथ में जा सकते हैं, क्योंकि इसका जो लुक एंड डिज़ाइन है वो आपको बहुत बेहतर देखने को मिल जाता है। ठीक दोस्तों इसे खरीदने का जो नेक्स्ट रीज़न निकल कर आता है वो निकल के आता है इसका माइलेज। अब आपको पता ही दोस्तों इंडियन मार्केट में पेट्रोल का जो प्राइस है भाई वो कहाँ तक पहुंच चुका है।
जिस हिसाब से पेट्रोल का प्राइस है उस हिसाब से माइलेज हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, करेक्ट। दोस्तों आपको बता दूं इस बाइक का जो आपको माइलेज देखने को मिलेगा आपको मिनिमम सिक्सटी, साठ के आसपास का माइलेज आपको ये ऑफर करती है। इवन दोस्तों अगर आप इसे हाईवे पे राइड करेंगे तो 60 प्लस का माइलेज देने की ताकत रखती है। ये भी बहुत बड़ा कारण है दोस्तों जिस कारण से जो है आप इस बाइक को खरीद सकते हैं, ठीक। दोस्तों नेक्स्ट रीज़न है इसे खरीदने का, यानी इसे लेने का, वो है दोस्तों इसका कंफर्ट। आपको बता दूं पल्सर दोस्तों जो है ना बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल बाइक है। जी हाँ, ये इतनी ज़्यादा कंफर्टेबल बाइक है कि आप जो है ना इसे 200 किलोमीटर अगर कंटिन्यू चलाएंगे तो भी दोस्तों आपके बैक में एंड शोल्डर में आपको कोई पेन नहीं होगा। ये भी बहुत बड़ा रीज़न है दोस्तों जिस रीज़न से दोस्तों आप इसे खरीद सकते हैं। और मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि भाई आ, आप जो है फैमिली के साथ भी अगर आप इसे राइड करेंगे तो भी आपको कोई इशू नहीं आएगा, आप उस पर भी इजीली इसे राइड कर सकते हैं। ये भी बहुत बड़ा कारण है जिसे आप इसे ले सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट रीज़न है इसे लेने का इसका इंजन क्वालिटी। अब आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं दोस्तों कोई भी बाइक हो, इंजन मतलब उसका हार्ट। दोस्तों बजाज का जो इंजन क्वालिटी है ना भाई, कंपनी ने अभी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट लाया है। हाँ मैं एग्री करता हूँ, एक टाइम था बजाज की बाइकों में इशू था थोड़ा इंजन को लेकर कि भाई साउंड आ रहा है, ये आ रहा है, वो है, बट अब जो है बजाज ना वो बजाज नहीं रहा। तो अभी जो इंजन क्वालिटी है ना वो भी दोस्तों आपको इसकी काफ़ी टॉप लेवल की देखने को मिलेगी। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है जिस कारण से आप इस बाइक को ले सकते हैं। दोस्तों इसे लेने का जो नेक्स्ट रीज़न है मतलब खरीदने का, वो है दोस्तों इसका मेंटेनेंस कॉस्ट। अब देखिए जब भी हम कोई बाइक लेते हैं तो हम ये ज़रूर सोचते हैं कि भाई साहब ये बाइक हम ले रहे हैं तो इसका मेंटेनेंस कॉस्ट कैसा होगा, यही सोचते हैं ना आप। भाई आपको मैं बता दूं यहाँ पे भी ये बाइक ना खरी उतरती है। देखिए पहली बात तो अपना इंडियन ब्रांड है, इंडियन ब्रांड होने की वजह से पार्ट्स जो होते हैं ना उसकी भाई कॉस्टिंग जो होती है वो कम रहती है, ठीक, ये रीज़न हो गया। दूसरा रीज़न ये हो गया दोस्तों कि भाई साहब ये जो बाइक है ना भाई इंडियन होने की वजह से इसका सर्विस कॉस्ट भी काफ़ी कम है, तो काफ़ी लो मेंटेनेंस बाइक है। ये भी बहुत बड़ा रीज़न है दोस्तों जिस रीज़न से आप इस बाइक को खरीद सकते हैं। दोस्तों इसका जो नेक्स्ट रीज़न निकल कर आता है वो निकल के आता है दोस्तों इसका मेंटेनेंस। दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा ये जो है ना बहुत ज़्यादा, अरे यार मेंटेनेंस तो आपको बता दिया। दूसरा रीज़न है दोस्तों इसका फीडबैक। दोस्तों आपको पता है कि भाई हम कोई भी चीज़ ले रहे हैं, ठीक है, तो भाई हम फीडबैक जरूर देखते हैं कि भाई साहब इसका फीडबैक कैसा है। भाई आपको मैं बता दूं आप किसी से भी पूछिए, आप जिससे पूछेंगे आपको यही बोलेगा कि भाई पल्सर 125 जो है बहुत अच्छी बाइक है। अगर उसका मैं रिव्यू दूं तो बस आपसे ये कहूँगा कि भाई जो है आप थोड़ा सा इसका ख्याल रखिएगा, ये आपका ख्याल रखेगी। बाइक बहुत अच्छी है। और बजाज वालों ने दोस्तों पल्सर 125 को एक परफेक्ट कम्यूटर सीरीज की बाइक बनाई है, कम्यूटर सीरीज। बाकी आपको क्या लगता है दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताना। मैंने अपनी तरफ से सारे आपको जो रीज़न है वो दे दिए हैं। अगर आपके तरफ से आपको लगता है कि नहीं समीर भाई ये रीज़न आप भूल गए हैं, भी एक रीज़न होना चाहिए, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे ज़रूर, मैं आपको अप्रिशिएट करूंगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।